तो हेलो एंड welcome again दोस्तों, आज से ठीक एक साल पहले 9 सितंबर को brahmastra मूवी को रिलीज करा गया था।
Hello and welcome again.
एक ऐसी मूवी बॉलीवुड में आई थी जो एक बार के लिए मार्वल डीसी के सिनेमेटोग्राफी को टक्कर देने वाली थी।
Marvel DC के सिनेमेटोग्राफी कर सुपर हीरो में ये
सुपर हीरो के रूप में ये मूवी को उतारा गया था और यहाँ से बहुत सी प्रिडिक्शंस लगाई जाने लग गई थी।
यहाँ से बहुत सी प्रेडिक्शन लगाई जाने ट्रेलर रिलीज हुआ
जब इसका ट्रेलर रिलीज हुआ था तो फर्स्ट टाइम जब मैंने देखा था ट्रेलर मेरे को ऑसम लगा था, सही बताऊँ तो, ऑनेस्टली बोलूँ तो।
सही बताऊँ तो ऑनेस्टली इंडिया से यहाँ पर
इंडिया से यहाँ पर अब ये प्रिडिक्शन होने लग गई थी कि सुपर हीरो के हिसाब से अब हमारे देश में भी मूवी आने वाली है, बट वही चीज़ की सिक्के के दो पहलू, एक पॉजिटिव तो एक नेगेटिव।
आने वाली वही चीज़ के दो पहलू, एक पॉजिटिव सपोर्ट कर रहे थे
तो कुछ लोग सपोर्ट कर रहे थे, कुछ लोग नेगेटिवली इसको बता रहे थे कि यार कहाँ कंपैरिजन वाइज अगर बोलते हैं तो कंपैरिजन वाइज में अगर मार्वल से टक्कर लोगे इसकी तो डेफिनेटली ये डाउन साइड है उसका।
यार कंपैरिजन वाइज मार्वल से टक्कर लोगे इसकी डाउन कंपेयरिंग करने लगे
कंपेयरिंग करने लग गए कि वो तो इतनी दमदार है, ये कैसे बन पाएगी, ये कैसे चल पाएगी, इसके वीएफएक्स भी ऐसे ही हैं। बाकी मूवी देख के लगा कि वीएफएक्स ठीक ठाक थे, उतने दमदार भी नहीं थे और उतने बेकार भी नहीं थे।
बाकी लगा कि वीएफएक्स दमदार और उतने नहीं थे, मतलब शुरुआत के लिए
मतलब एक शुरुआती ग्रोथ के लिए जो वीएफएक्स देखने को मिले brahmastra में बढ़िया थे। उसका वीएफएक्स में जो गड़बड़ी थोड़ा देखने को मिली लास्ट में देखने को मिली, क्योंकि लास्ट में ज़बरदस्ती की घजड़ मजड़ टाइप की हो गई थी brahmastra की, अगर आपने एंडिंग को ध्यान से देखा है तब।
लास्ट में क्योंकि लास्ट से देखा है
ठीक एक साल बाद अब brahmastra 2 का, और जब brahmastra मूवी खत्म हुई थी तो उसके सेकंड में सेकंड पार्ट के लिए भी अनाउंसमेंट कर दी गई थी। तो डायरेक्टर अयान मुखर्जी ने अब Part 2 के लिए अनाउंसमेंट कर दिया है।
मुखर्जी ने
सोशल मीडिया पर आर्टिस्टिक फॉर्म में 3 मोशन पोस्टर को रिलीज करा गया है एक अच्छे विजुअलाइजेशन के साथ, ज़बरदस्त तरीके से और धमाकेदार लग रहे हैं।
सोशल मीडिया पर करा गया है के साथ तरीके से धमाकेदार।
अगर मैं बताऊं तो एंडिंग एक्सप्लेन करते हैं।
एंडिंग
brahmastra की एंडिंग पे क्या था कि शिवा और देव के बीच में एक कंट्रोवर्सी जनरेट करी गई थी।
पे क्या था, के बीच में जनरेट करी को ऐसा दिखाया गया था
देव को ऐसा नेगेटिव कैरेक्टर दिखाया गया था क्योंकि गुरुजी के द्वारा वो सब बताया गया था कि देव क्या कहते हैं अपनी पावर बढ़ाने के लिए नेगेटिविटी की ओर चला गया, क्योंकि पहले तो वो पॉजिटिवली था, फिर नेगेटिविटी पावर को बढ़ाने के लिए उसने दूसरों को मारना कर दिया शुरू, उसके बाद फिर पावर उनसे छीनने लगा वगैरह वगैरह जो भी था, इतने डिटेल में तो मुझे भी ढंग से पता नहीं है।
पावर बढ़ाने नेगेटिव की ओर पहले तो वो पॉजिटिव पावर वगैरह वगैरह जो ढंग से
लेकिन एक कंट्रोवर्सी दोनों के बीच में जनरेट हो गई थी, क्योंकि एक बार के लिए देव विलेन के रूप में शिवा के सामने रखा गया था जिसने उसकी माँ को मारा था।
के लिए
ये थ्योरी वहां जनरेट हुई थी। तो शिवा अब इसके पीछे का रीजन उसे जानना था, क्योंकि उसके मम्मी और पिताजी के बीच में इतनी लड़ाई कैसे हो गई, देव क्या कहते हैं दूसरी तरफ ये निगेटिविटी की तरफ क्यों चला गया।
वहाँ जनरेट तो उसे जानना था
Part 2 Dev के रेस्पेक्ट में बनाया जा रहा है, देव की क्या कहानी होने वाली है, देव जो पिता है किसका, शिवा का, इसके बीच में क्या कहानी होने वाली है।
Part 2 Dev बनाया जा रहा है होने वाली है
इन दोनों के बीच में पहले तो फाइट जनरेट होगी, कंट्रोवर्सी राइवलरी चलेगी इन दोनों के बीच में, क्योंकि ये 3 पोस्टर मैं एक एक करके बताऊंगा तो उसमें आपको यहाँ से थ्योरी समझ में आने लग जाएगी।
होने वाली दोनों के बीच में फाइट दोनों के यहाँ
और थोड़ा सा ब्रेकडाउन करेंगे, इतना तो मुझे ढंग से पता है नहीं क्योंकि क्या चल रहा है अयान मुखर्जी के दिमाग में वो वही जानते हैं, लेकिन मोशन पोस्टर से देख के कुछ ना कुछ ब्रेकडाउन हमारे दिमाग में निकल रहा है, थोड़ा सा अजम्पशन हम कर सकते हैं।
ब्रेक डाउन करेंगे पता है नहीं वो वही मोशन पोस्टर से थोड़ा सा अजम्पशन हम कर सकते हैं।
तो पहला जो मोशन पोस्टर निकाला गया था उसमें क्या है देव और उसके पीछे अमृता, कौन?
देव और उसके पीछे अमृता जलास्त्र जो है का पावर है जिसके पास
जलास्त्र वाली जो दीपिका है, जलास्त्र का पावर है जिसके पास। देव क्या कहते हैं, दोनों जने जा रहे हैं आगे, देव ऑफेंडली आगे जा रहा है और अमृता पीछे से बैक सपोर्ट के रूप में खड़ी पड़ी है या मतलब हवा में लटकी पड़ी है।
जा रहा है और अमृता बैक सपोर्ट के रूप या मतलब हवा में लटकी।
तो ये दोनों क्या कर रहे हैं, एक डीमन को मारने के लिए जा रहे हैं।
दोनों क्या कर रहे हैं?
ये सेकंड मोशन पोस्टर में दिखाया गया है, घोड़े पर देव पूरा बिल्कुल रौद्र रूप से सवार है और हाथ में त्रिशूल, वो भी लाल कलर से, और सामने एक डीमन है जो बहुत ही पावरफुल दिखाया जा रहा है मोशन पोस्टर में, तो इसको मारने के लिए जा रहा है।
ये सेकंड में दिखाया पर देव पूरा सवार है और हाथ में त्रिशूल वो भी और सामने एक डीमन है बहुत ही पावरफुल दिखाया जा रहा है मोशन पोस्टर में के लिए जा रहा है।
तो यहाँ पर एक कॉन्ट्रो एक थ्योरी ये जनरेट होती है कि देव को शायद ये जो सब चीज़ें करनी पड़ी, जो एंडिंग पे क्या कहते हैं देव को निगेटिव कैरेक्टर दिखाया गया, तो इस डीमन को मारने के लिए शायद ये पावर उसे इकट्ठी करनी पड़ रही होगी, क्योंकि होता है ना कि कुछ बड़ा पाने के लिए कुछ छोटी सी चीज़ें हमें सेक्रीफाइस करनी पड़ती है, छोटी-छोटी चीज़ें।
तो यहाँ पर ये जनरेट होती है को शायद करनी पे क्या शायद ये पावर करनी पड़ होता है ना बड़ा की चीज़ें सेक्रीफाइस करनी पड़ती है।
तो उसे ना ऐसे जजमेंट में ले लिया कि यस देव ही सबसे बड़ा विलेन है, बट यहाँ देख के ये लग रहा है कि देव एक पावरफुल विलेन से पंगा लेने जा रहा है, जिसे जिससे लड़ते समय उसे ढेर सारी पावर की ज़रूरत पड़ेगी।
ये लग रहा है कि देव पावर जा रहा है पावर और समझ में भी आ रही है ये सारी पावर क्यों
और अब ये चीज़ समझ में भी आ रही है कि देव को ये सारी पावर्स क्यों चाहिए थी। तीसरे मोशन पोस्टर में दिखाया गया है शिवा और देव के सीधे आमने सामने की टक्कर।
शिवा और आमने सामने हवा में से के बरस रहा है इस पे देव पे।
इसमें से शिवा हवा में से ऊपर टूट के बरस रहा है किस पे, देव पे। तो ये सीधा सीधा पता लग रहा है कि Part 2 में brahmastra का क्या होगा।
ये सीधा सीधा पता लग रहा है
पहले तो इन दोनों के बीच में राइवलरी चलेगी, जहां पर देव जो दूसरी प्लानिंग्स में लगा पड़ा होगा, वो डीमन को लड़ाई लड़ने के लिए, जो डीमन को हराने वाली लड़ाई में लगा होगा अलग प्लानिंग में, पर शिवा यहाँ पर हर बार उसका रास्ता रोकने की कोशिश करेगा, हर बार उसे, क्योंकि शिवा के सामने मेन विलन कौन है, देव है, पर देव के सामने मेन विलन कौन है, वो डीमन है।
पहले तो इन दोनों जहाँ पर में लगा पड़ा को लड़ाई लड़ाई में लगा अलग यहाँ पर हर बार उसका रास्ता रोकने करेगा, हर बार उसे शिवा के सामने कौन है वो
ये दो कहानी का सिनेरियो बड़ा ज़बरदस्त देखने को मिलेगा। मुझे जहाँ तक लग रहा है एटी टू नाइन्टी परसेंट ये कनेक्ट करेगा ही करेगा Part 2 में।
जहाँ तक लग रहा है करेगा ही करेगा।
या तो एंडिंग Part 2 की ये होने वाली होगी कि देव और शिवा दोनों एक साथ मिल जाएंगे और उसके बाद डीमन से लड़ेंगे, या फिर ये थ्योरी हो सकती है, ये कहानी हो सकती है एंड में कि शिवा जो है डिफीट करने में शायद सफल हो जाए देव को, मतलब उसे कमज़ोर कर दे, उसे ब्रूटल कर दे, तो कुछ भी हो सकती है थ्योरी।
या तो एंड ये होने वाली होगी देव और शिवा एक साथ से लड़ेंगे। ये ये एंड में शिवा करने जाए देव कमज़ोर कर दे, ब्रूटल कर
बाकी एक बार के लिए जब मोशन पोस्टर मैंने तीनों देखे तो मेरे को तो यही समझ में आया और मुझे लग भी रहा है कि 80 टू 90 परसेंट यही होने वाला है।
यही समझ आया और मुझे लग
तीसरा, ये सबसे ज़बरदस्त चर्चा चल रही है कि देव के रूप में हमें कौन एक्टर देखने को मिल सकता है।
चर्चा चल रही देखने को मिल कहा जा रहा है
कई जगह ये कहा जा रहा है कि रणवीर सिंह देखने को मिल सकता है, कुछ लोग ये कह रहे हैं कि ऋतिक रोशन देखने को मिल सकते, कुछ लोग तो ये भी कह रहे हैं सुपरस्टार यश देखने को मिल सकते, मतलब हमारे रॉकी भैया।
रोशन देखने को मिल ये भी कह रहे हैं यस मतलब हमारे रॉकी क्या लगता है हमारे पास वर्सेटाइल ये और जरूरत क्यों करेंगे?
मेरे को क्या लग रहा है कि जब हमारे पास Ranbir Kapoor है, एक वर्सिटाइल एक्टर, तो ये और किसी एक्टर लेने की ज़रूरत क्यों करेंगे। स्ट्रॉन्ग पॉसिबिलिटी की चांसेस ये है कि Ranbir Kapoor ही खुद बाप का भी किरदार निभाएगा जो देव है, और शिवा का भी किरदार तो वो निभा ही रहा है।
स्ट्रॉन्ग पॉसिबिलिटी चांसेस ये है कि Ranbir Kapoor आएगा जो देव और वो निभा ही रहा है।
तो यहाँ से अगर सेकंड अगर मैं ऑप्शन रखता हूँ तो यहाँ पर मुझको दूसरा देव के रूप में रणवीर सिंह लग रहा है, क्योंकि जो फिजिक है जो बाल है, जो हेयर स्टाइल है, जो चलने का तरीका है, वो एक बार के लिए देव के रूप में रणवीर सिंह ही देखने को लग रहा है।
तो यहाँ से सेकंड अगर मैं ऑप्शन रखता हूँ तो यहाँ पर मुझे देव के जो करने का तरीका है के लिए
तो आप लोगों का क्या कहना है, आप लोग किसे देखना चाहेंगे देव के रूप में, रणवीर सिंह को, Ranbir Kapoor को, ऋतिक रोशन को या अपने रॉकी भाई यश को?
देखने को लोगों का क्या कहना है, देखना चाहिए रणवीर अपने रॉकी भाई
नीचे फटाफट कमेंट बॉक्स पर जरूर बता के जाना। बाकी अगर आप लोगों ने भी ये मोशन टीजर को देख लिया है brahmastra 2 के, तो आपको ये कैसा लगा?
देख लिया है brahmastra तो ये कैसा लगा और बाढ़ आने वाली
और वीएफएक्स की फिर से बाढ़ आने वाली है, तो 2026 बहुत लंबा टाइम है, यहाँ पर वीएफएक्स में शायद और सुधार करेंगे।
टाइम है
जो brahmastra 1 में जो गलतियाँ, छोटी-छोटी गलतियाँ थीं, उनको शायद अब सुधार में लाया जाएगा।
जो में लाया जाएगा उम्मीद है
और मुझे उम्मीद है, होप है, जैसा ये मोशन पोस्टर दमदार लग रहा है, पूरी मूवी दमदार होने वाली है। तो आप लोग कितने एक्साइटेड हैं brahmastra 2 के लिए, ये भी आप फटाफट नीचे कमेंट बॉक्स पर जरूर बता के जाना।
होने वाली एक्साइटेड है brahmastra जरूर बता जाना
बाकी देव के रूप में किसे देखना चाहेंगे ये आप जरूर बता के जाना।
देखना चाहेंगे जरूर
बाकी मूवी रिव्यू और बॉक्स ऑफिस से जुड़ी सभी अपडेट्स के लिए और बॉलीवुड, हॉलीवुड और साउथ फिल्मों की अपडेट्स के लिए हमारे साथ ऐसे ही जुड़े रहना। और अगर चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब जरूर करना, दूसरा अंगूठे वाला बटन दबा के वीडियो को लाइक जरूर करना।
चैनल पर नए हो जरूर करना बटन दबा
मिलते हैं अगली वीडियो में। जय हिंद।
वीडियो में।